दोस्तों Study91 के यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज आप सभी के समक्ष मैं लेकर हाजिर हूं modern history की क्लास और आज दोस्तों हम चर्चा करेंगे अपने 132वें लेक्चर के बारे में। जहां दोस्तों जहां पर हम कवर करेंगे उन्नीस सौ उनतालीस सौ इकतीस से लेकर उनतालीस सौ साठ तक के सवालों को। जहां दोस्तों बहुत ही शानदार ये सभी सवाल हैं जो आपसे आपकी परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, आज हमारी क्लास में द्वितीय विश्व युद्ध से संबंधित सवाल होंगे, साथ ही साथ दोस्तों rashtriya aandolan उस समय जो हुए थे उससे संबंधित सवाल होंगे, पाकिस्तान की मांग और अगस्त प्रस्ताव से जुड़े भी कई सारे सवाल होंगे। कुछ सैंपल मैं दिखाना चाहूंगा किस तरह के सवालों पर हम चर्चा करने वाले। जैसे मान लीजिए सवाल परीक्षा में आता है कि किसने मुक्ति दिवस मनाने के लिए muslim league के फैसले का साथ दिया था, ये साथ किसने दिया था दोस्तों, सवाल आता है तो आपका जवाब क्या होगा। फिर अगला सवाल दे रहा है कि सभी प्रांतीय सरकारों के त्यागपत्र देने की खुशी में किसने मुक्ति दिवस मनाया था, या फिर दे दिया कि इंडिया इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना कब और किसके द्वारा किया गया, या स्वतंत्र श्रमिक पार्टी की स्थापना कब किसके द्वारा किया गया, या पाकिस्तान प्रस्ताव का मसौदा जो है ये किसने तैयार किया, या फिर सवाल आ जाए कि अगस्त प्रस्ताव के पश्चात वायसराय की परिषद में कितने भारतीय सदस्य शामिल हो गए। इस तरह के शानदार सवाल आपसे आपकी परीक्षा में पूछा जा सकता है। ऐसे में आप उन सवालों का जवाब कैसे देंगे ये हम आज देखते हैं। ठीक है, अपने साथ कॉपी कलम लेके बैठिएगा, देखते हैं कितने जवाब आपके सही होते हैं। ठीक है, एक बात और दोस्तों, आप सभी के डिमांड पर modern history का दोस्तों फाउंडेशन बैच लॉन्च किया गया। ठीक है, देखिए मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि विषय को एक बार पढ़िए और उसके बाद आपको दोबारा ना पढ़ना पड़े, तो इतने शानदार तरीके से दोस्तों ये हिस्ट्री वाली बैच चल रही है। यहाँ पर एक बार आप ज्वाइन करके तो देखो, जबरदस्त बैच, और आपका कॉन्सेप्ट इतना क्लियर हो जाएगा कि छोटे से छोटा और बड़े से बड़ा एग्जाम आप दे पाएंगे। ये हमारा हेल्पलाइन नंबर दोस्तों, कॉल करके संपर्क कर सकते हैं। एक बैच ज्वाइन कर लीजिए, फिर डिसाइड करेगा कि आगे Nitin Sir के जो दूसरे फाउंडेशन बैच हैं वो भी हमें ज्वाइन करने चाहिए या नहीं ज्वाइन करने चाहिए। ठीक है, सीधे सवालों पर आएंगे दोस्तों और देखते हैं कौन कौन से सवाल हैं। तो पहली बात याद रखिएगा, एक सौ बत्तीसवां लेक्चर है, उनतालीस सौ इकतीस से लेकर उनतालीस सौ साठ तक के सवालों पर चर्चा करेंगे। पाकिस्तान की मांग, अगस्त प्रस्ताव और द्वितीय विश्व युद्ध यानी जो सेकेंड वर्ल्ड वार हुआ था उससे संबंधित सवालों को देखेंगे। पहला सवाल क्या लिख रहा है, ध्यान से सोचिए, समझिए और जवाब देने का प्रयास कीजिए। लिख रहा है द्वितीय विश्व युद्ध में भारत को शामिल करने के विरोध में सभी प्रांतीय कांग्रेस सरकारों ने कब त्यागपत्र दे दिया। दोस्तों मैं बताना चाहूंगा हुआ क्या, हुआ कुछ ऐसा कि द्वितीय विश्व युद्ध स्टार्ट हुआ। आप जानते हैं द्वितीय विश्व युद्ध दोस्तों कब हुआ था, सेकेंड, सेकेंड वर्ल्ड वार की अगर हम बात करें तो ये सेकेंड वर्ल्ड वार दोस्तों कब स्टार्ट हुआ था, याद रखेंगे स्टार्ट हुआ था सितंबर में। जी हाँ दोस्तों, सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस में दोस्तों ये स्टार्ट होता है। और जब स्टार्ट होता है ना तो जो ब्रिटेन रहता है, क्योंकि भारत क्या दोस्तों ब्रिटेन का उपनिवेश है, तो ब्रिटेन भी सेकंड वर्ल्ड वार में हिस्सा लेता है। ठीक है, और ब्रिटेन ने बिना किसी से पूछे, भाई भारत में अगर प्रांतीय सरकार का गठन हो चुका है तो भारत के अंदर जो राजनेता उनसे पूछना तो चाहिए, बिना केंद्रीय मंत्रिमंडल से बात किए भारत को युद्ध में शामिल कर लेता। कौन? ब्रिटेन। किससे पूछकर शामिल किया? इसी वजह से दोस्तों कांग्रेस के जो लोग रहते हैं उन्होंने दोस्तों अपना इस्तीफा दे दिया, अपना त्यागपत्र दे दिया। और ये दोस्तों त्यागपत्र, सवाल खाली इतना पूछ रहा है कि त्यागपत्र उन्होंने कब दिया था, तो सिंपल सी बात है कि कब दिया होगा, जब ये सेकंड वर्ल्ड वार में ये शामिल हुआ होगा तब, यानी उन्नीस सौ उनतालीस के बाद की ही बात है दोस्तों, ठीक है, सितंबर के बाद की बात है। याद रखेंगे यहां पर बाईस अक्टूबर आपको याद रखना है। कब दिया दोस्तों इन्होंने अपना त्यागपत्र कब दिया है? याद रखेंगे बाईस अक्टूबर उन्नीस सौ उनतालीस में कांग्रेस के सभी सदस्यों ने सभी प्रांतों से त्यागपत्र दे दिया, ठीक है, सभी प्रांतों से। आपको यह भी पता होगा दोस्तों कुल ग्यारह प्रांतों में से किताबों में लिखा है सात, लेकिन उत्तर होता आठ, ठीक है। तो याद रखेंगे दोस्तों आठ प्रांत, प्रांतों में तोड़ जोड़कर दोस्तों कांग्रेस ने अपनी सरकार बनाई थी। और अगर हम बहुमत की बात करें तो बहुमत कितने में था दोस्तों कांग्रेस का? याद रखेगा पांच में बहुमत था, ठीक है, यह भी आपने पढ़ा होगा, ठीक है। अगला सवाल क्या लिख रहा है, सभी प्रांतीय कांग्रेस सरकारों के त्यागपत्र देने की खुशी में, और याद रखें जब सबने त्यागपत्र दे दिया तो सबसे ज्यादा खुशी होती muslim league को, और muslim league में सबसे ज्यादा खुशी किसे होती? जिन्ना को, ठीक है। तो जिन्ना और muslim league ने किस तिथि को क्या मनाया दोस्तों? मुक्ति दिवस के रूप में मनाया। तो देखिए अब, अब अकेले मनाते, एक होता है कि आदमी बर्थडे करता है तो आवाहन करता है सभी मुसलमानों को कि आइए सब लोग मिल करके हम लोग करते हैं, ठीक है। तो अगर सवाल ये पूछे कि मुसलमानों से अपील, इन लोगों ने, इन लोगों ने मुसलमानों से अपील कब किया? अगर सवाल यह आए कि मुसलमानों से, मुसलमानों से अपील कब किया मंगाने की, ठीक है, तो अपील किया दोस्तों दो दिसंबर को, दो दिसंबर को अपील किया उन्नीस सौ उनतालीस में ही। और कब मनाया गया दोस्तों, तो याद रखेंगे बाईस दिसंबर को, ठीक है। अपील करते हैं दो दिसंबर को और मनाया जाता है कब, बाईस दिसंबर को, ठीक है। तो ये सवाल ही आप याद रखेंगे दो दिसंबर बाईस दिसंबर। और याद रखेगा इसके ठीक दो महीने पहले बाईस अक्टूबर को दोस्तों इस्तीफा दिया था, ठीक है, इसीलिए हम बाईस का चुनाव किया गया, ठीक है, तो दो महीने बाद मनाया गया। अगला सवाल लिख रहा है कि किस, किस प्रमुख भारतीय नेता ने मुक्ति दिवस मनाने की muslim league का जो फैसला था ना, इसको क्या ठहराया, सही ठहराया। अरे बाप रे बाप, एक तरफ ये सब मजा ले रहे हैं और इसको सही कौन कह रहा है भैया, पता नहीं क्यों क्या दिमाग में चल रहा था। लेकिन दोस्तों यहां पर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जो है दोस्तों, डॉक्टर अंबेडकर याद रखेंगे, इन्होंने muslim league के इस फैसले को क्या कहा, सही ठहराया। muslim league के फैसले को सही ठहराया, यानी विचारधारा इन दोनों लोग की एक साथ है, muslim league की विचारधारा, जिन्ना की विचारधारा और इस समय अंबेडकर जी की विचारधारा एक तरफ है और बाकी कांग्रेस के नेताओं की विचारधारा अलग चल रही है, ठीक है। ये समझ में आया? ये अपने आप में डिफिकल्ट सवाल हैं, आपने modern history पढ़ा जरूर होगा लेकिन इन सवालों से आपका पाला हो सकता है ना पड़ा हो, कोई बात नहीं, आगे देखते हैं। अगला लिख रहा है कि जर्मनी की नाजी सेना, ठीक है, ये नाजी सेना क्या दोस्तों, तो याद रखेगा जर्मनी में नाजीवाद चल रहा था। नाजी सेना का आ, सेनापति कौन था दोस्तों, तो एडोल्फ hitler का नाम सुना होगा आपने, ठीक है। कौन है दोस्तों, जर्मनी में कौन था, hitler था, ठीक है। लिख रहा है जर्मनी की नाजी सेना ने किस देश पर आक्रमण कर द्वितीय विश्व युद्ध की दोस्तों शुरुआत किया था, तो hitler ने किस पर आक्रमण किया था दोस्तों, hitler ने, hitler ने पोलैंड पर आक्रमण किया था, ठीक है, पोलैंड, पोलैंड पर आक्रमण किया था और इसी वजह से दोस्तों क्या हुआ था, ये द्वितीय विश्व युद्ध स्टार्ट हो गया था, ठीक है। तो याद रखेंगे ये जर्मनी का रहने वाला hitler दोस्तों, और इसने पोलैंड पर आक्रमण किया था। कब यह आक्रमण होता है यह भी सवाल आ सकता है, पूछ सकता है ना कि इसने कब आक्रमण किया, ठीक है। तो मैंने आपसे पीछे बताया कि सितंबर में यह युद्ध हुआ था, एक सितंबर उन्नीस को दोस्तों आक्रमण किया जाता है और वहीं से दोस्तों यह द्वितीय विश्व युद्ध क्या हो जाता है, शुरू हो जाता है, ठीक है। तो उन्नीस सौ उनतालीस से लेकर के पंद्रह, उन्नीस सौ पैंतालीस तक चलेगा और कब तक, जब जापान पर आके बम गिराता है अमेरिका, जो है परमाणु बम 6 अगस्त और 9 अगस्त को, तो 9 अगस्त को दोस्तों रोक लग जाता है और वही दोस्तों अंतिम तिथि मानी जाती है ये द्वितीय विश्व युद्ध के समाप्त होने की। तो स्टार्ट हुआ था 1 सितंबर को और समाप्त होता है 9 अगस्त 1945 को। अगला लिख रहा है, किसने भारतीय विधानमंडल की सहमति के बिना भारत के युद्ध में शामिल, भारत को युद्ध में शामिल कर लिया और देश में क्या लगा दिया दोस्तों, आपातकाल की घोषणा कर दी। एक तो पूछा भी नहीं किसी से ये कौन आदमी है सर, तो याद रखेगा उस समय का तत्कालीन वायसराय है। कौन है दोस्तों, ये कौन है, ये उस समय का तत्कालीन, तत्कालीन वायसराय, वायसराय, ठीक है, वायसराय, क्या नाम है दोस्तों, याद रखेगा lord linlithgo. कौन है दोस्तों, lord linlithgo. कैसे याद रखेंगे, उसने भारत को कहा गो, जाओ, कहां जाओ, द्वितीय विश्व युद्ध में जाओ, शामिल हो जाओ, तो याद रखेंगे ये हो जाएगा। और 1936 से लेकर दोस्तों 1944 तक याद रखेंगे ये कार्यकाल किसका है, ये लिनलिथगो का कार्यकाल है, ठीक है। ये मैं कार्यकाल बता रहा हूं, ठीक है, ये कार्यकाल किसका है दोस्तों, ये कार्यकाल लिनलिथगो का है, ये भी याद रखेंगे। अगला सवाल क्या कर रहा है पढ़िए, लिख रहा कांग्रेस के हरिपुरा अधिवेशन। देखिए कांग्रेस में दो खास अधिवेशन है दोस्तों, एक हरिपुरा अधिवेशन है, इसकी अध्यक्षता दोस्तों किसने किया था, तो याद रखेंगे यहां पर निर्विरोध चुने गए थे, ठीक है, निर्विरोध चुने गए थे कौन, किसे चुना गया दोस्तों, subhash chandra bose जी को। जी हां दोस्तों, सुभाष चंद्र, subhash chandra bose जी को दोस्तों यहां पर निर्विरोध चुना गया था, याद रखेंगे। किस अधिवेशन में, हरिपुरा अधिवेशन में, याद रखेंगे। और हरिपुरा अधिवेशन हुआ कब था दोस्तों, याद रखेंगे 1938 में हुआ था। कब हुआ था, 1938 में, ठीक है। ये बहुत अच्छा सवाल है। इसके बाद जो अगले साल का अधिवेशन हुआ है वो त्रिपुरी अधिवेशन है। कौन सा दोस्तों, त्रिपुरी। तो लिख रहा है दोस्तों त्रिपुरी अधिवेशन ये कब हुआ था दोस्तों, ये हुआ था उन्नीस सौ उनतालीस में, ठीक है। और याद रखेंगे उन्नीस सौ उनतालीस में कहां पर हुआ था, ये त्रिपुरी पड़ता है दोस्तों जबलपुर में, और जबलपुर कहां है दोस्तों, आपके मध्य प्रदेश में स्थित है, ठीक है। जबलपुर कहां पर है, ये मध्य प्रदेश में स्थित है, तो याद रखेंगे। अब यहां पर होता क्या दोस्तों, एक तरफ subhash chandra bose जी हैं और दूसरे तरफ रहते हैं पट्टाभी सीतारमैया। कौन है दोस्तों, subhash chandra bose जी और पट्टाभी सीतारमैया। पट्टाभी सीतारमैया दोस्तों याद रखेंगे किसने खड़ा किया था पट्टाभी सीतारमैया को, तो याद रखेंगे महात्मा गांधी जी ने, ठीक है। पट्टाभी सीतारमैया को, सीतारमैया को किसने खड़ा किया था, याद रखेंगे। ये चुनाव क्या करते हैं दोस्तों, हार जाते हैं और इनकी हार को गांधी जी कहते हैं कि ये मेरी हार है, ठीक है। इसके वजह से अब कांग्रेस के जो अन्य नेता हैं उन्होंने subhash chandra bose जी के ऊपर दबाव बनाया और subhash chandra bose जी ने इस्तीफा दे दिया। इसी उन्नीस सौ उनतालीस वाले अधिवेशन से उन्होंने अपना इस्तीफा दे दिया, ये भी याद रखेंगे। लिख रहा फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने किया और इस्तीफा देकर गए कब दोस्तों, उन्नीस सौ उनतालीस में उन्होंने इस्तीफा दिया और इस्तीफा देने के बाद दोस्तों क्या किया उन्होंने, याद रखेंगे फॉरवर्ड ब्लॉक बना डाला। क्या बना डाला दोस्तों, subhash chandra bose जी ने क्या बना दिया, फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना यहां पर subhash chandra bose जी ने कर दिया, ठीक है। ये समझ में आ गया आपको। ये सब बहुत शानदार सवाल है, आप जब जोड़ के पढ़ेंगे, सिस्टमेटिक तरीके से पढ़ेंगे तो अच्छे से आप याद भी कर पाएंगे। अगला सवाल देखिए, लिख रहा aajad hind fauj की स्थापना दोस्तों कब और किसने किया था। जी हां दोस्तों, aajad hind fauj, आजाद हिंद सरकार की बात नहीं कर रहा है, फौज की बात कर रहा है। तो याद रखें दोस्तों aajad hind fauj बना था उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में। और किसने बनाया था? तो याद रखेंगे capton mohan singh ने। किसने बनाया था दोस्तों? कैप्टन, capton mohan singh ने दोस्तों क्या बनाया था? ये aajad hind fauj की स्थापना की है, ठीक है। आगे चल के दोस्तों aajad hind fauj का कमांडर किसे बनाया जाता है? वो subhash chandra bose जी को बनाया जाता है। एक साल बाद बयालीस के बाद तिरालीस में आएंगे, तब आपको किससे मिलेंगे दोस्तों? capton mohan singh के बाद वहां subhash chandra bose जी की बात आती है। तो मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि एक बार देखते हैं ना कि, अ, यहां पर और क्या-क्या चीजें दी गई, जरा उस पर ध्यान दीजिए, ठीक है। आइए यहां पर लिख रहा दोस्तों, लेकिन मुझे यहां पर, चलिए कोई दिक्कत नहीं दोस्तों, मुझे लग रहा है यहाँ पर थोड़ा सा, अ, क्या गड़बड़ है, यहाँ पर हमने कहीं subhash chandra bose जी का नाम यहाँ पे मेंशन नहीं किया, ठीक है। हालांकि चलिए rashtriya aandolan से संबंधित ये तथ्य हैं इसलिए यहाँ पर लिखे गए हैं, ठीक है। एक सवाल आता दोस्तों, इंडिया इंडिपेंडेंस लीग, अगर इस लीग की बात करें कि लीग कब बना ना, तब बताएगा दोस्तों उन्नीस सौ तिरालीस में बना है। जबकि अगर आपसे aajad hind fauj की बात करें, देखिए बहुत कंफ्यूजन होता है, क्या करेंगे, पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो याद रखेंगे जब कभी आपसे aajad hind fauj की बात करें तब आप इसके गठन के बारे में बताएगा कि इसका गठन उन्नीस सौ बयालीस में हुआ था। लेकिन अगर आपसे इंडिया इंडिपेंडेंस लीग की बात करें तब दोस्तों आप क्या बताएंगे, इंडिया इंडिपेंडेंस लीग। तो शुरुआत इसकी दोस्तों हो गई थी, इसकी भी शुरुआत याद रखेंगे बयालीस में ही हो गई थी, इसकी भी शुरुआत बयालीस में हो गई थी। इसको दोस्तों सबसे पहले टोक्यो में बनाया गया था, और टोक्यो कहाँ है दोस्तों? आपके जापान में, जापान की राजधानी है। और किसने बनाया था? तो एक व्यक्ति है rasbihari bose, याद रखेंगे rasbihari bose. ये rasbihari bose दोस्तों भारतीय रहते हैं, जाकर के वहीं जापान में बस जाते हैं। जापान की एक लड़की रहती है उसके साथ इन्होंने वहां ब्याह रचा लिया, इसलिए जापान वाले इन्हें अपना दामाद समझते थे। इनको दामाद मानने की वजह से पूरा भारत को दामाद मानते थे। याद रखेगा जापान वालों ने बड़ी मदद किया है। ये उन्नीस सौ बयालीस तिरालीस का इतिहास उठा के देखेंगे ना, जापान वालों ने बहुत मदद किया, यहां तक कि भारतीयों का साथ अंग्रेजों के विरुद्ध खड़ा कर दिया, खाली दामाद के नाते कि पूरा भारत हमारा दामाद है। जी हां, ये rasbihari bose की वजह से इन्होंने दोस्तों इंडिया इंडिपेंडेंस लीग बनाया था टोक्यो में उन्नीस सौ बयालीस में। लिख रहा दोस्तों aajad hind fauj का पुनर्गठन कौन किया था? तो देखिए हमने पीछे पढ़ा ये फौज बना कब था, हमने पीछे पढ़ा दोस्तों ये फौज बना था उन्नीस सौ बयालीस में। किसने बनाया था? हमने नाम वहां पढ़ा दोस्तों capton mohan singh का। किसका नाम पढ़ा? हमने नाम पढ़ा capton mohan singh का, वहां पे पढ़ा। लेकिन दोस्तों जब कभी आपसे पुनर्गठन की बात करें, पुनर्गठन मतलब सेना का पुनर्गठन फिर से किया जाता है, तब दोस्तों इसके पुनर्गठन के दौरान उन्नीस सौ तिरालीस की बात आती है। और अब यहां पर क्या आएगा नाम, subhash chandra bose जी का नाम आता है, ठीक है। तो थोड़ा सा आप ध्यान देंगे ना तब जाके क्लियर हो पाएगा, ठीक है। अच्छा, subhash chandra bose जी का जन्म दोस्तों कब हुआ था? ठीक है, जन्म कब हुआ था? आप कहेंगे सर क्यों ये बता रहे हैं, बता रहा हूं क्यों, क्योंकि जन्म हुआ था तेईस जनवरी को, और भारत सरकार अब तेईस जनवरी को क्या मनाती है? पराक्रम दिवस मनाती है। क्या मनाती है? अभी हाल ही में दोस्तों पराक्रम दिवस घोषित किया गया है, इसलिए यह सवाल भी इंपॉर्टेंट है। जन्म हुआ था कटक में, कटक पड़ता उड़ीसा में, वहां पर जन्म हुआ था। अगला सवाल लिख रहा है कि सिंगापुर में आजाद हिंद सरकार की स्थापना किसने किया था? ठीक है, सिंगापुर नहीं दोस्तों, यहां सिंगापुर करिएगा। सिंगापुर में aajad hind fauj की स्थापना किसने किया था? या आजाद हिंद सरकार की स्थापना किया था। तब दोस्तों जब कभी सिंगापुर भी पूछेगा ना, तब भी आपका जवाब क्या हो जाएगा? याद रखेंगे subhash chandra bose जी, ठीक है। तो उन्नीस सौ तिरालीस ईस्वी में subhash chandra bose जी ने, subhash चंद्र चंद्र बोस जी ने क्या किया दोस्तों, यहां पर स्थापना किया है। किसके स्थापना किया है? आजाद हिंद सरकार की स्थापना किया। किसके स्थापना? आजाद हिंद सरकार की स्थापना। कहीं कोई कंफ्यूजन है क्या? कहीं कोई दिक्कत नहीं है ना? चलो आराम आराम से पढ़ते जाओ, बहुत आसान है, बस खाली ध्यान देते जाओ। लिख रहा है स्वतंत्र श्रमिक पार्टी की स्थापना, ठीक है, स्वतंत्र श्रमिक पार्टी की स्थापना ये दोस्तों कब हुआ है और किसने किया दोस्तों ये स्वतंत्र श्रमिक पार्टी? दोस्तों इसका भी क्रांति में बड़ा योगदान था। और ये आ, जो है कब बना था? ये बना था शुरुआत में 1936 ईस्वी में दोस्तों ये आ, पार्टी बन चुकी थी, स्वतंत्र श्रमिक पार्टी से कहते हैं, याद रखेंगे। और क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि एक ऐसे व्यक्ति का नाम इसमें आता है कि इंपॉर्टेंट बन जाता है, ठीक है। तो याद रखेंगे भीमराव अंबेडकर जी ने ये बनाया था, हो सकता है बच्चों को ना पता हो, याद रखेंगे, ठीक है। बहुत अच्छा सवाल है, ठीक है। इसी तरह से सवाल आता harijan sevak sangh, क्या आता दोस्तों? हरिजन, harijan sevak sangh, harijan sevak sangh की स्थापना किसने किया दोस्तों? याद रखेंगे इसकी स्थापना तो गांधी जी ने किया है। किसने किया दोस्तों? गांधी जी ने किया है और 1932 में किया है। किसने किया है? गांधी जी ने 1932 में किया है, ठीक है। आगे बढ़िए, लिख रहा है संघीय न्यायपालिका की स्थापना कब किया गया? ये तो जब 1935 वाला अधिनियम आ जाता है ना, भारत सरकार अधिनियम, तो दोस्तों ये संघीय न्यायपालिका की स्थापना की जाती है। ये पूछा है दोस्तों कि कब हुआ है या किस वर्ष हुआ है, तो वर्ष देखिए बाद में हुआ, उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में बना है। लेकिन किसके, अगर पूछ दे किसके तहत हुआ है, किसके तहत ये किया गया है, तब आप क्या बताएंगे दोस्तों? याद रखेंगे यहां पर भारत सरकार अधिनियम आया है। क्या है दोस्तों? यहां पर भारत, भारत सरकार, भारत सरकार अधिनियम आया था दोस्तों। ये कब आया था? 1935 ईस्वी में आया था और तब जाकर के दोस्तों इसकी स्थापना हुई है संघीय न्यायालय की स्थापना। अगर आप सर्वोच्च न्यायालय की बात करेंगे तो, तो रेगुलेटिंग एक्ट आया था 1773 में, उसी के दौरान हो गया था, ठीक है, उसी से हो गया था, लेकिन हुआ अगले साल था 1774 में। लेकिन मोहम्मद अली जिन्ना ने भारत से अलग मुस्लिम राष्ट्र या फिर सीधे सीधे कहूं कि पाकिस्तान की मांग दोस्तों उन्होंने कब कर लिया था? तो दोस्तों यहां पर यह मांग मोहम्मद अली जिन्ना ने मार्च 1940 में किया था। सबसे पहले कब दोस्तों इसकी मांग हुई थी? याद रखेंगे मार्च 1940 में। और उस समय दोस्तों muslim league का एक अधिवेशन चल रहा था, यह अधिवेशन लाहौर में चल रहा था, ठीक है। तो आप कह सकते हैं सवाल ये भी दे सकता है कि कब किया, सवाल ये भी दे सकता है कि कहां पर किया, ठीक है। तो lahaur adhiveshan चल रहा था लाहौर में 1940 में, वहीं पर मोहम्मद अली जिन्ना ने पाकिस्तान की मांग किया है कि भारत में दो राष्ट्र होने चाहिए, मुसलमानों के लिए यहां पर पाकिस्तान के निर्माण की बात की गई है, यह भी याद रखेंगे। देखिए Study91 के प्लेटफॉर्म से कई सारी किताबें आई हैं, किताबें अलग-अलग विषय के लिए, अलग-अलग परीक्षाओं के लिए आई हैं। आपके पास मौका है, जो इंसान यूट्यूब पे इतनी अच्छी क्लास दे सकता है वो इंसान अपनी किताबों में मेहनत नहीं करता होगा क्या? बहुत मेहनत करते हैं, ठीक है। आप मौका देके जुड़िए तो सही। ये हमारा हेल्पलाइन नंबर है, कॉल करके संपर्क कर सकते हैं। किताबें ऑनलाइन ऑफलाइन हर जगह अवेलेबल है, बस आपके लेने की बात है, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं।
अगला सवाल दे रहा है कि पाकिस्तान प्रस्ताव का मसौदा किसने तैयार किया। अब आपको लगेगा दोस्तों कि देखिए आप समझिए, अगर आपसे मांग कह रहा है, ठीक है, पाकिस्तान का सर्वप्रथम मांग कब किया गया, तो आपने पढ़ा दोस्तों lahaur adhiveshan. क्या पढ़ा कि lahaur adhiveshan में सर्वप्रथम मांग किया गया। कब किया गया दोस्तों, तो आपने पढ़ा 1940 में किया गया। लेकिन दोस्तों पाकिस्तान प्रस्ताव का यह मसौदा किसने तैयार किया था, यह प्लानिंग किसका था दोस्तों, किसने तैयार किया, तो लगेगा कि मोहम्मद अली जिन्ना ने किया है। लेकिन दोस्तों यहां याद रखिएगा, जब आपसे कभी डिमांड पूछेगा ना, जब कभी डिमांड पूछेगा तब आप जिन्ना का नाम लीजिएगा, अगर डिमांड नहीं पूछा है तो मत नाम लीजिए। यहां कौन है दोस्तों जिसने प्रस्ताव तैयार किया, उस व्यक्ति का नाम है सिकंदर हयात। क्या नाम है दोस्तों, सिकंदर हयात नाम है। हो सकता है आप में से बहुत सारे बच्चों ने नाम भी ना सुना हो, ठीक है, सिकंदर हयात खान पूरा नाम है, ठीक है, याद रखेंगे दोस्तों। जो मसौदा था पाकिस्तान प्रस्ताव का वो किसने तैयार किया था, वो मसौदा याद रखेंगे सिकंदर हयात खान ने तैयार किया था, ठीक है। ये सब छिपे हुए सवाल हैं, Study91 की क्लास में आएंगे तो आपको कुछ नया मिलेगा। और एक बात और याद दिला दूं आपको, अगर आपको लग रहा है कि यही पढ़कर सब कुछ हो जा रहा है, तो मैं कह रहा हूं ना, ये हमारे पेड प्रोग्राम का 10% भी नहीं है, ये हमारे पेड प्रोग्राम का 10% भी नहीं। ये क्लास जो आप पढ़ रहे, पढ़ के हो सकता है बहुत मजा आए और आपको लगे कि वाकई सर हमने इतिहास को बड़े नजदीक से तैयार किया है, तो याद रखना है 10% भी नहीं है, 90% चीजें अभी हम बात ही नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। कैसे निचोड़ दे दे बताइए, चार चार टापी एक क्लास में पढ़ा रहे हैं, कैसे निचोड़ आपको मिल जाएगा। आप आइए क्लास में तब हम बातचीत करेंगे, ठीक है। लिख रहा है सर्वप्रथम muslim league के किस अधिवेशन में और किसने पृथक मुस्लिम राज्य का दोस्तों विचार दिया था। दोस्तों अगर सर्वप्रथम की बात कर रहा है कि पहली बार विचार, देखिए अगर पाकिस्तान शब्द लिखे साफ तौर पे तब आप lahaur adhiveshan बताइएगा 1940, अगर नहीं लिख रहा है तो आपको बताने की जरूरत नहीं है। अब दोस्तों हम बात करेंगे 1930 में। जी हां दोस्तों, पहली बार muslim league में जो अधिवेशन 1930 में हुआ था और कहां पर हुआ था दोस्तों, यह अधिवेशन संजोग से देखिए इलाहाबाद में हुआ है। कहां हुआ है? इलाहाबाद में दोस्तों यह अधिवेशन हुआ है। आपने ये भी नहीं पढ़ा होगा सवाल, ठीक है। इलाहाबाद में अधिवेशन हुआ था। सबसे पहले यही बार एक पृथक राज्य का विचार दिया गया था और यह विचार दोस्तों किसने दिया था, तो याद रखेंगे mohammad iqubal ने दिया था। किसने दिया था? mohammad iqubal ने यह विचार दिया था कि मुसलमानों के लिए एक पृथक राज्य होना चाहिए, ठीक है। 10 साल बाद जाकर डिमांड किया जाता है कि हां पाकिस्तान होना चाहिए, ठीक है। इसलिए दोनों सवाल अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला लिख रहा है सर्वप्रथम पृथक मुस्लिम राज्य के लिए पाकिस्तान शब्द का, जी हां दोस्तों पाकिस्तान शब्द, पाकिस्तान शब्द का इस्तेमाल किसने किया था, तो याद रखेंगे यहां पर नाम आता है chaudhari rahmat ali का। किसका नाम आता है? चौधरी, chaudhari rahmat ali. जी हां दोस्तों, पाकिस्तान शब्द का प्रयोग पहली बार दोस्तों किसने किया है, तो chaudhari rahmat ali ने किया है। कब किया है, तो 30 और 40 के बीच में दोस्तों 1933 में किया था इन्होंने, ठीक है। 30 और 40 के बीच में, 30 में तो खाली अलग मुस्लिम राज्य की बात की जा रही थी, 33 में पाकिस्तान शब्द आया है और 40 में पाकिस्तान राष्ट्र की बात की गई है, ठीक है। ये तीन सवाल हैं, तीनों अलग-अलग सवाल हैं, ये आप ध्यान रखेंगे, बहुत अच्छा सवाल है, परीक्षा में बेशक आ सकता है, ठीक है। आगे बढ़िए, लिख रहा ब्रिटिश सरकार ने भारत के संबंध में अगस्त प्रस्ताव की घोषणा कब किया? बहुत अच्छा सवाल दोस्तों, ये अगस्त प्रस्ताव अगस्त महीने में आया था, इसीलिए इसे अगस्त प्रस्ताव कहते हैं। और कब आया था दोस्तों? हाँ, सन को लेके थोड़ा सा आप कंफ्यूज आते हैं। अगस्त प्रस्ताव आया था 1940 में, आज के बाद मत कंफ्यूज होएगा। 1940 में दोस्तों क्या आया था? ये अगस्त प्रस्ताव आया था और 8 अगस्त को आया था, ठीक है, याद रखेगा। किसने लाया था दोस्तों? तो देखिए अभी भी वायसराय कौन है? वही lord linlithgo है, जो दोस्तों किस समय में था, जिसके समय में द्वितीय विश्व युद्ध चल रहा था। और अभी युद्ध खत्म थोड़े हुआ, अभी तो चलेगा ना। अरे भाई उनतालीस में युद्ध शुरू हुआ, पैंतालीस तक चलेगा, ये द्वितीय विश्व युद्ध भी चल ही रहा है, ठीक है। और लाल lord linlithgo का टाइम पीरियड दोस्तों कब से कब तक है? तो मैंने बताया कि 36 से लेकर 44 तक, ठीक है। तो अभी तो ये दोस्तों वायसराय है ही है भारत का, इसी के समय में दोस्तों अगस्त प्रस्ताव लाएगा था। डेट सहित आप याद रखेगा, ये परीक्षा में आता है। लिख रहा है किसके तहत वायसराय की सलाहकार काउंसिल, काउंसिल मतलब क्या होगा दोस्तों? सीधे सीधे सलाहकार जो परिषद है, परिषद मतलब उसकी जो कार्यकारिणी परिषद है उसके विस्तार के साथ कार्यकारिणी में भारतीय प्रतिनिधियों की संख्या बढ़ाने का प्रावधान किया गया। ये दोस्तों किसके तहत किया गया? तो ये जो अगस्त प्रस्ताव आया था ना, ये उसी में कहा गया कि हम उसमें हम जो यहां पर यहां पर जो कार्यकारिणी परिषद है, हम उस कार्यकारिणी परिषद में हम भारतीयों की संख्या बढ़ाएंगे, ठीक है। ये प्रस्ताव दोस्तों यहां पर लाया गया, लेकिन ये प्रस्ताव असफल रहा। किसकी वजह से? muslim league के कारण। लिख रहा है दोस्तों कि मुस्लिम, ये अगस्त प्रस्ताव की योजना क्या था, योजना में क्या था, मतलब कि उसके अंदर क्या था दोस्तों। तो सीधे सीधे तौर पे देखिए, अभी आपने पढ़ा कि उन्नीस सौ उनतालीस में युद्ध शुरू हुआ और ब्रिटेन ने भारत को बिना पूछे क्या कर लिया था, युद्ध में शामिल कर लिया था। इसी वजह से कांग्रेस ने इस्तीफा दे दिया। और पिछली क्लास में मैंने आपको बताया था कि कांग्रेस की सरकार जो उन्नीस सौ सैंतीस में बन रही कितने समय तक चलेगी, अट्ठारह महीना चलेगी। वो इसी कारण दोस्तों बीच में क्या हो जाता है, रुक भी जाता है। अब देखिए होता क्या है कि अगस्त प्रस्ताव भेजा जाता है ताकि कांग्रेस के जो नेता नाराज चल रहे हैं उनके साथ ब्रिटिशर्स का संबंध दोस्तों थोड़ा अच्छा हो सके, इसलिए तो यहां पर अगस्त प्रस्ताव में वो लिख कर भेजते हैं कि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद क्या किया जाएगा, हम एक ऐसी संस्था का निर्माण करेंगे जो भारत के लिए संविधान तैयार करेगी, ठीक है। तो याद रखेंगे यहां पर सीधे सीधे अंग्रेजों के थ्रू यहां पर एक लालीपॉप दिया जा रहा है हमारे भारतीयों को कि द्वितीय वर्ल्ड वार के बाद, ठीक है, कि अभी इस वर्ल्ड वार में तो आप हमारा साथ दे दो, अभी साथ चाहिए उनको काम निकालना है, ठीक है। बाद क्या करेंगे दोस्तों, यहां पर एक प्रतिनिधि मूलक संस्था का निर्माण करेंगे। क्या करेंगे, एक प्रतिनिधि प्रतिनिधि मूलक मतलब क्या होगा दोस्तों, एक ऐसी संस्था जिसमें भारतीयों का प्रतिनिधित्व भी होगा, ठीक है, संस्था बनाएंगे और इस संस्था के माध्यम से क्या करेंगे, संविधान निर्माण कराएंगे। या फिर जो हम हम किसकी बात कर रहे थे, हम स्वशासन की बात कर रहे थे, ठीक है, तो ये संविधान निर्मात्री सभा का गठन करेंगे, ठीक है, संविधान निर्मात्री संस्था का गठन करेंगे जिसमें भारतीय भी शामिल होंगे, लेकिन अभी आप लोग हमारा साथ दीजिए, ठीक है। हमारे भारतीयों को लगा है फिर से मूर्ख बनाने आ गया, ठीक है। अंग्रेज बार बार इसी तरह का चाल चलते थे और अपना काम निकालने से उनको मतलब था कि अभी के लिए हमारा काम निकल जाए, बात का तो हम देख लेंगे, ठीक है। आगे लिख रहा है कि अल्पसंख्यकों को विश्वास में लिए बिना किसी भी संवैधानिक परिवर्तनों को लागू नहीं करने की बात दोस्तों किस योजना में कही गई। ये दोस्तों ये अल्पसंख्यक को विश्वास में लिए बिना, ये क्यों शब्द लिखा जा रहा है, क्योंकि दोस्तों इनको हितैषी बनना है। किसका हितैषी बनना है, याद रखेगा मुसलमानों का हितैषी बनना है, ठीक है, क्योंकि मुसलमान क्या है, मुसलमान ही तो अल्पसंख्यक हैं, सिख जो है वो अल्पसंख्यक हैं, दलित जो है वो अल्पसंख्यक हैं, इसीलिए दोस्तों उनका हितैषी बनना है। तभी ये कह रहे हैं कि उनके विचार भी यहां पर शामिल किए जाएंगे और तब संवैधानिक परिवर्तन किया जाएगा। ये दोस्तों बात भी कहा गया अगस्त प्रस्ताव में, ताकि नाराज न हो जाए। अगस्त प्रस्ताव कांग्रेस के नेताओं को खुश करने के लिए आ रहा है, पता चला कांग्रेस के नेता खुश हो गए, muslim league के नेता नाराज हो गए तो भी गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है, तो लेने के देने पड़ जाएंगे, इससे अच्छा पहले तैयारी कर लो, ठीक है। आगे देखिए लिख रहा अगस्त प्रस्ताव में युद्ध संबंधी विषयों पर विचार हेतु किस समिति का दोस्तों गठन किया गया कि आगे से युद्ध संबंधी विचार के लिए एक अलग से हम कमेटी बनाएंगे जिसका नाम होगा युद्ध परामर्श समिति। क्या होगा दोस्तों? युद्ध युद्ध परामर्श समिति नाम होगा, ठीक है। जैसे जो आज विचार चल रहा था ना कि आप बिना पूछे क्यों जो है भारत को शामिल कर लिए, तो बाकी आगे हम एक समिति बनाएंगे युद्ध परामर्श समिति, और वो युद्ध पर विचार विमर्श करेगी किसके साथ युद्ध करना, कहां भारत शामिल रहेगा, कहां नहीं रहेगा, ये इस तरह के विचार, ठीक है। तो देखिए सब काम निकालना है। आगे देखिए अगस्त प्रस्ताव के पश्चात पश्चात वायसराय की कार्यकारिणी सदस्यों की संख्या में जो चेंजेस करने की बात की गई थी वो दोस्तों कितना चेंजेस किया गया, तो याद रखेंगे सात से बढ़ाकर बारह कर दिया गया, ठीक है। सात से बढ़ाकर क्या कर दिया गया दोस्तों, पहले सात होते थे कार्यकारिणी में मेंबर, ठीक है, सात होते थे, और सात से बढ़ाकर कितना कर दिया गया दोस्तों, तो याद रखेंगे सात से बढ़ाकर बारह बारह कर दिया गया, ठीक है, बारह कर दिया गया। तो ये भी आप ध्यान रखेंगे। बहुत अच्छा अच्छा सवाल दोस्तों, और इसी तरह के सवाल विश्वास कीजिए परीक्षा में आते हैं, ठीक है। आप हमारे साथ जुड़े रहिए, आपको खुद ही लगेगा कि जो इंसान 132 पार्ट में इतना शानदार लेक्चर दे रहा है, बाकी के एक सौ इकतीस पार्ट अगर आपने नहीं देखा है तो जाके देखिए, ठीक है, मजा खूब आएगा, ये विश्वास दिला रहा हूं, ठीक है। लिख रहा अगस्त प्रस्ताव के पश्चात वायसराय की कार्यकारिणी परिषद में कितने भारतीय सदस्य हो गए। दोस्तों अभी जो आपसे कहा गया कि सात से बढ़कर बारह हो गए, ये लिखा ना बारह, क्या कहा गया दोस्तों, सात से सात से बढ़कर बढ़कर कुल कितने हो गए दोस्तों, तो कुल सदस्य कितने हो गए, कुल सदस्यों की संख्या कितनी हो गई दोस्तों, तो कुल सदस्य हो गए बारह। मैं आपसे अभी ये पूछ रहा हूं कि इस बारह में कितने भारतीय हैं, ये तो पूछना जाना चाह रहा है, ठीक है। आपसे क्या पूछा जा रहा है कि इस बारह इस बारह में कितने भारतीय सदस्य हैं, यही पूछा जा रहा है ना कि क्या है, कितने भारतीय सदस्य हैं सर ये बताइए। तो देखिए अब बहुमत वाली स्थिति बन गई भारतीयों की, याद रखेंगे इसमें से आठ भारतीय हैं, ठीक है। ये मुझे यहां नहीं लिखना चाहिए था, एक सेकंड रुकिए, मैं इसको और अच्छे से लिख देता हूं। अगर कितने का सवाल आता है ना तो दो चीजें याद रखेगा, याद रखेंगे यहां पर आठ भारतीय सदस्य हैं, आठ भारतीय सदस्य हैं और चार अन्य हैं। चार क्या है दोस्तों, अन्य हैं। ये कार्यकारिणी परिषद की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो आठ भारतीय सदस्य रखे गए, ये आप याद रखेंगे, तो बड़ा चेंजेस हो गया, ठीक है। आगे देखिए आठ हो गए, आठ चार बारह। अगला लिख रहा अगस्त प्रस्ताव से पूर्व वायसराय के कार्यकारिणी परिषद में कितने सदस्य हुआ करते थे, तो हमने तो पीछे पढ़ा कि सात सदस्य होते थे, उस समय कुल कितने होते थे दोस्तों, कुल सदस्य कितने थे, तो कुल सात सदस्य होते थे। नहीं, कुल सात होते तो ठीक है, लेकिन उस समय आ, कितने भारतीय थे, अगर हम पूछें कितने कितने थे, तब उस कितने का जवाब क्या था दोस्तों? तब उस कितने का जवाब था उस समय चार ब्रिटिशर्स में आते थे और तीन भारतीय होते थे। क्या होते थे? चार, चार ब्रिटिश होते थे और तीन क्या होते थे दोस्तों? भारतीय होते थे, ठीक है, भारतीय होते थे। अब क्या किया गया? अब आठ भारतीय हो गए, मतलब सीधे सीधे देखा जाए तो याद रखेंगे पांच भारतीय, पांच भारतीय बढ़ गए। क्या हो गए दोस्तों? सीधे सीधे देखा जाए तो पांच भारतीय क्या हो गए? ये बढ़ गए हैं। यही तो आपसे कहना चाह रहा है कि पांच तीन आठ हो गए, ठीक है। आगे देखिए, अगस्त प्रस्ताव के विरोध में महात्मा गांधी ने कौन सा आंदोलन शुरू किया? महात्मा गांधी नाराज हो गए और यहां पर महात्मा गांधी जी ने अक्टूबर 1940 में, देखिए अगस्त में आया है प्रस्ताव, अगस्त प्रस्ताव कब आया था? अगस्त में, आठ अगस्त उन्नीस, अठारह सौ उन्नीस सौ चालीस को। और ये दोस्तों अक्टूबर 1940 में महात्मा गांधी जी ने दोस्तों यहां पर व्यक्तिगत सत्याग्रह स्टार्ट कर दिया। क्या कर दिया दोस्तों? यहां पर व्यक्तिगत सत्याग्रह, सत्याग्रह की शुरुआत ये महात्मा गांधी जी ने कर दिया। ये आप याद रखेंगे, ये अगस्त प्रस्ताव के विरोध में किया। कहां से किया दोस्तों? तो याद रखेंगे पवनार आश्रम है। कहां है दोस्तों? याद रखेंगे पवनार आश्रम से दोस्तों किया। एक सवाल और आता है कि पवनार आश्रम कहां पर है? तो पवनार आश्रम दोस्तों महाराष्ट्र में स्थित है। कहां पर स्थित है? महाराष्ट्र में स्थित है। याद रखेंगे तो महात्मा गांधी जी ने व्यक्तिगत सत्याग्रह यह अगस्त प्रस्ताव के विरोध में स्टार्ट किया था। इस सवाल को भी आपको याद रखना है, ठीक है। और आगे आ जाइए, अगला सवाल देखते हैं। अगला लिख रहा है कि व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन के पहले और दूसरे सत्याग्रही, सत्याग्रही कौन थे? सत्याग्रही मतलब व्यक्ति कौन थे दोस्तों? तो याद रखेगा इसमें पहले सत्याग्रही, चलिए नोट करिए, इसमें पहले सत्याग्रही कौन थे दोस्तों? विनोबा भावे जी थे। कौन थे दोस्तों? विनोबा भावे जी थे। सवाल आता है। दूसरे सत्याग्रही दोस्तों कौन थे? याद रखेंगे जवाहरलाल नेहरू जी थे। कौन थे दोस्तों? जवाहरलाल, जवाहरलाल नेहरू जी थे, ठीक है। तीसरे सत्याग्रही कौन थे दोस्तों? आप जानते हैं, आप तो दो ही पढ़ने में लगे, लेकिन Study91 दोस्तों आपको तीसरा याद दिलाएगा। तीसरे व्यक्ति का नाम था ब्रह्मदत्त। कौन थे दोस्तों? तीसरे सत्याग्रही कौन थे? ब्रह्मदत्त थे। सर रुक जाइए, <laughs> बहुत हो गया, ठीक है, आइए पढ़ते चलिए, Study91 से जुड़ेंगे तो मजा आएगा, ठीक है। आगे बढ़िए। अगस्त प्रस्ताव पर किसने कहा कि जिस अधिराज्य की स्थिति के समग्र विचार पर यह प्रस्ताव आधारित है वह दरवाजों में जड़ी ज, द, ज, दरवाजों में लगी जड़ी जंग लगी कील के समान है। क्या दोस्तों? जंग लगी कील के समान है। यह किसने कहा? यह जवाहरलाल नेहरू का कथन था। और ये लोग मिलकर के क्या कर रहे थे दोस्तों? ये अगस्त प्रस्ताव का विरोध कर रहे थे, क्योंकि अगस्त प्रस्ताव में खाली ये चीजें था कि पहले आप युद्ध निपट जाने दो फिर हम आपका काम करेंगे। भाई क्यों? ये भी तो हो सकता था पहले हम आपका काम करें बाद में युद्ध निपट जाएगा। तो ऐसा तो अंग्रेज नहीं सोच रहे थे, उनको काम निकालना था। बार बार आ रहा था दोस्तों युद्ध समाप्ति के बाद, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद। अरे बाद क्यों, पहले अब बात करो ना। एक तो बिना पूछे शामिल कर दिए, ऊपर से बात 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 लगा के रखो तो गुस्सा नहीं आएगा इन लोगों को, आएगा। आगे लिख रहा है अगस्त प्रस्ताव पर किस दल ने कहा कि भारत विभाजन से कम कोई भी व्यवस्था उसे स्वीकार नहीं होगा, तो यहाँ पर दोस्तों ऑलरेडी रखा हुआ है muslim league ने, ठीक है। देखिए muslim league के वजह से दोस्तों भारत विभाजन ये जो है अगस्त प्रस्ताव क्या हो गया, फेल हो गया, ठीक है, क्योंकि muslim league कहीं भी झुकने को तैयार ही नहीं था। कितने आगे आप देखेंगे दोस्तों वेवेल वगैरह योजना आएगा, ये muslim league मानने को तैयार ही नहीं है, ठीक है, कहीं भी दोस्तों एक परसेंट दोस्तों झुकने को नहीं तैयार है। ये कहा कि हमको कुछ नहीं सुनना है, भारत विभाजन होगा तो होगा, बात खत्म, भारत विभाजन होगा तभी हम बैठकर बातचीत करेंगे, अन्यथा हम बात ही नहीं करेंगे, मतलब इतना तक हद था, फिर क्या, फिर कैंसिल हो गया, फेल हो गया, ठीक है। तो चलिए बहुत सारे विषय दोस्तों यूट्यूब पर पढ़ा दिए गए हैं, ये उन्हीं के हैंड रिटन नोट्स हैं जिन्हें आप हमारे वेबसाइट एप्लीकेशन से ले सकते हैं। बाकी अब तो किताबें भी आ चुकी हैं, तो किताबों को ऑर्डर करेंगे तो सीधा आपके घर तक जाएंगे, ठीक है। उम्मीद करता हूं आपको अच्छा लगा होगा और समझ में आएगा, ठीक है। देखिए Study91 आपको सीक्वेंस में चीजों को पढ़ा रहा है और बहुत जल्द मुझे लगता है modern history समाप्त होने वाली है। अगले तीन चार लेक्चर में ये modern history पूरी तरह से समाप्त हो जाएगा, फिर एक नए विषय को हम शुरू करेंगे। तो जल्दी से आप अपना कमेंट देना स्टार्ट कर दीजिए कि आगे आप क्या पढ़ना चाहते हैं, वर्ल्ड ज्योग्राफी, इंडियन ज्योग्राफी या इंडियन पॉलिटी, ठीक है। आप जो कहेंगे हम वही शुरू करेंगे, ठीक है। आगे मैं आपको क्या पढ़ाऊं, ये अब हिस्ट्री खत्म हो रहा है तो आगे अब कौन सा विषय दोस्तों आपको दिया जाए, कौन सी तैयारी आप करना चाहते हैं आप बताइए, तो वही मैं स्टार्ट करूंगा और वही से फिर कहानी शुरू हो जाएगी। जिस तरह से इसको हम कवर कर रहे हैं इसी सीरीज में दोस्तों आगे कंटिन्यू हो जाएगा, ठीक है। तो आप जल्दी से कमेंट करिए, तीन चार वीडियो और है आपके पास, उस दौरान आप कर दीजिएगा ताकि हर चीजें कंप्लीटली आपको मिल जाए, ठीक है। और हो सके तो वीडियो को शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, बाकी आप जानते ही हैं, ठीक है। तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों आपका, मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, thank you, thank you so much.